Ques.no.9 ले रहे हैं। How many thousands make a lakh, means 1 lakh में कितना थाउजेंड होता है। तो जैसा कि हम जानते हैं 1 लाख में 100,000 होता है, तो इसका आंसर सिंपल सा होगा 100,000 मीन्स 100,000 जो है मिलके 1 लाख को बनाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन ले रहे हैं, how many thousands make a crore, 1 crore में कितना थाउजेंड होता है। तो जैसा कि हम जानते हैं कि 1 लाख में 100,000 होता है और 1 करोड़ में 100 लाख होता है। तो जब हमें करोड़ में थाउजेंड की संख्या निकालनी हो तो 100 को 100 से मल्टीप्लाई कर देना है, तब हमें करोड़ में थाउजेंड की संख्या निकल जाएगी। वैसे तो हमें पता रहता है कि 1 करोड़ में 10,000 थाउजेंड की संख्या होती है, लेकिन अगर ना पता हो तो 100 को 100 से मल्टीप्लाई कर देना है, क्योंकि 1 लाख में 100,000 होता है। तो जब हम इसे 100 को 100 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 10,000, ones tens hundred thousand ten thousand, ten thousand निकल जाएगा। मल्टीप्लाई करने के बाद ये आंसर इसका 10,000 होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं 11 नंबर का। Find the difference between the number 738 and that obtained on reversing its digits. Means सबसे पहले हमें 738 को यहाँ लिख लेना है। अब कह रहा है कि इसका जो रिवर्स करने के बाद जो नंबर प्राप्त होगा उसके बाद उसका जो अंतर प्राप्त होगा, मीन्स सब्ट्रैक्ट करने के बाद अंतर प्राप्त होता है, वही इसका आंसर होगा। तो सबसे पहले इसे रिवर्स कर लेते हैं। जैसे 738 है तो इसे 837 ये रिवर्स हो गया, और उसके बाद हम इसे नीचे लिखेंगे क्योंकि ये छोटा नंबर हो गया 738। अब हमें क्या कह रहा है कि difference, find the difference means difference प्राप्त करना है, मीन्स सब्ट्रैक्ट करना है। तो ये 17 हो गया, 17 में 8 माइनस करेंगे 9 हो गया, ये 2 हो गया, तो यहाँ बगल से पहचान लेंगे तो 12 हो गया, 12 में 3 माइनस करेंगे तो 9 हो गया, और ये 7 7 0 हो गया। इस तरह से 99 आंसर प्राप्त होता है। चलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।